Hello guys, welcome to Quant Study. तो JKSSB class fourth recruitment में आज हम एक न्यू लेक्चर करेंगे जो होगा MENSURATION के ऊपर। तो आई होप आप अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। ये काफ़ी लार्ज स्केल RECRUITMENT है जो अभी आई है JKSSB की, तो अच्छे से प्रिपरेशन करें इसकी, हमारे साथ बने रहें। हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं इस एग्ज़ाम से रिलेटेड और आगे भी करते रहेंगे जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता। तो गाइज़ आज के लेक्चर में हम करेंगे MENSURATION. तो MENSURATION में बेसिकली MENSURATION के बारे में पढ़ेंगे, इसमें कौन-कौन सी फिगर्स आती हैं और उनके फार्मूलाज करेंगे, क्योंकि जो MENSURATION टॉपिक है ये फार्मूला बेस्ड इसमें क्वेश्चंस आते हैं ज़्यादा। तो आप ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चंस मत करना, जो मैं करवाऊँगा उस पर स्टिक रहना तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि मैं कुछ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस भी करवाऊँगा जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं डिफरेंट एग्जाम में। तो बेसिकली MENSURATION का मतलब क्या होता है? मेजरमेंट होता है वेरियस पैरामीटर्स, किसका? ज्योमेट्रिक फिगर्स का। जैसे कि हमारा जो फिगर्स आती है, थ्री डी फिगर्स आती हैं, जैसे cuboid, cube, cylinder, cone, sphere, hemisphere, ठीक है। तो ये जो फिगर्स होंगी इनके बारे में हम पढ़ेंगे, इनके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। तो जो क्वेश्चंस आते हैं हमारे बेसिकली MENSURATION में किन चीज़ों पे हमें ध्यान देना पड़ता है? एरिया और वॉल्यूम पे, ठीक है। तो एरिया हमारा कौन सा होगा? कर्व्ड होगा एक, तो कर्व्ड एरिया होता है एक, और एक होता है टोटल। कर्व्ड उन फिगर्स में होता है जिसमें कर्व आता है, जैसे सिलेंडर में ये हो गया तो यहाँ पे कर्व्ड आ जाता है। तो अगर हमारे पास क्यूबॉइड या क्यूब हो, वहाँ पे इसको हम बोलते हैं लेटरल, ठीक है, लेटरल एरिया, ठीक है। तो ऊपर से टोटल आता है, टोटल में सब कवर हो जाता है, कर्व्ड और एरिया ऑफ द बेस। तो ये अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा तो जैसे मैं आगे क्वेश्चंस करवाऊंगा, इंट्रोडक्शन दूंगा, तो उसमें आपको बताता रहूँगा कैसे करेंगे। तो जो आज हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे क्यूबॉइड और क्यूब, ठीक है। क्यूबॉइड आप एज ए एजम्पशन मान सकते हो अपने रूम को, जिसमें लेंथ, ब्रेथ और हाइट भी होती है, और क्यूब आप मान सकते हो कि जिसकी लेंथ, ब्रेथ, हाइट सेम होगी। क्यूबॉइड में वो डिफरेंट होगी, क्यूब में लेंथ, ब्रेथ, हाइट सेम होगी। तो मैं आपको फिगर्स दिखाता हूँ अभी। ये है हमारा क्यूबॉइड, ठीक है, ये क्यूबॉइड फिगर है। तो देखिए इसमें कितने फेज हुए, दो नीचे, ये दो नीचे, दो साइड में, दो पीछे, छः फेज हुए। तो ये होगा क्यूबॉइड, इसमें लेंथ, ब्रेथ और हाइट अलग अलग हैं। और नेक्स्ट फिगर है क्यूब की है, ठीक है। तो इसमें मैंने थोड़ा ये, ये जो क्यूब होता है ये, ये सही से नहीं आया, बट क्यूब में क्या होगा कि आपकी जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट होगी वो सेम होगी, ठीक है। तो इसका हमें क्या करना है, इसका एरिया का फॉर्मूला याद रखना है, इसके वॉल्यूम का, और एरिया में कौन कौन सा कर्व्ड और दूसरा एरिया टोटल सरफेस एरिया। तो बेसिकली अगर हम इसमें देखें क्यूबॉइड में तो बेसिकली एरिया होता क्या है, एरिया का मतलब होता है कि स्पेस इनसाइड अ फिगर, जो इस फिगर के अंदर स्पेस होगा उसको हम एरिया मानते हैं। ठीक है, तो ये हुआ हमारा एरिया। और वॉल्यूम क्या होता है? Amount of space object takes up. तो जितना स्पेस वो ऑब्जेक्ट लेगा कोई भी फिगर, उसको हम बोलते हैं वॉल्यूम। तो यहाँ पे क्यूबॉइड दिया सबसे ऊपर, तो सबसे पहले क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया क्या होता है? Two twice of length into breadth plus breadth into height plus height into length. ये हुआ क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया। इसका लेटरल एरिया क्या होगा? Two into H multiply L plus B, और इसकी वॉल्यूम क्या होगी? L into B into H. Last वाला रहने दीजिए, लेंथ ऑफ लीडिंग डायगोनल, ये हमसे कम पूछा जाता है। तो बेसिकली जो क्वेश्चंस आते हैं वो टोटल सरफेस एरिया, लेटरल और वॉल्यूम पे आते हैं। और क्यूब में क्या होगा? इसका टोटल सरफेस एरिया होता है सिक्स ए स्क्वायर, लेटरल होता है फोर ए स्क्वायर, इसकी वॉल्यूम होती है ए क्यूब। ठीक है, तो ये हुआ क्यूब का फॉर्मूला। उसके बाद सिलेंडर कोन दिया, तो जैसे नेक्स्ट वीडियोस आएंगी तो उसमें आपको मैं ये भी बता दूंगा कि ये फॉर्मूला कैसे डिराइव होते हैं। बट आपको इसमें ये सारे फॉर्मूले लर्न कर लेने हैं, ये वाला, ये और ये। तो आप ये नोट कर या स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर नोट कर लेना इन फॉर्मूलाज को, सबके फॉर्मूले लर्न करने हैं। स्फेयर, स्फेयर तक, ये दोनों नहीं, हॉलो सिलेंडर और फ्रस्ट्रम नहीं, कहाँ तक? स्फेयर, कोन, सिलेंडर, क्यूब और क्यूबॉइड। ठीक है, तो आज हम करेंगे क्यूबॉइड और क्यूब। तो जो क्वेश्चंस आएंगे वो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। जैसे इसमें बोला है find the volume of a cuboid whose length is 12 centimetre, breadth is 8 centimetre, height is 6 centimetre. देखिए इसमें क्वेश्चंस में क्या करना है, क्वेश्चंस में क्या करेंगे हम, डायरेक्ट फार्मूला लगाएंगे। अगर आपने फार्मूला लर्न कर लिया होगा तो हमें पता है कि वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या होगा, एल बी एच। ठीक है, length into breadth into height. तो यहाँ पे हम पुट करेंगे वैल्यू 12 इंटू एट इंटू सिक्स। तो जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 96 इंटू सिक्स, ये आएगा मेरा 576। और क्या यूनिट है इसकी, सेंटीमीटर, इसका आंसर आएगा 576 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये हमारा इसकी वॉल्यूम, वॉल्यूम के साथ मिड क्यूब आएगा और एरिया के साथ स्क्वायर आएगा यूनिट में। ठीक है, तो कभी-कभी ऑप्शंस में वो ऐसे कंफ्यूज करने के लिए स्क्वायर लगा देगा, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको दोनों ऑप्शन दिए होंगे 576 सेंटीमीटर क्यूब, 576 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो आप कौन सा ऑप्शन लगाओगे वॉल्यूम में, क्यूब वाला, क्योंकि इसकी वॉल्यूम क्या होती है, क्यूब में आती है। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है find the volume of cuboid. इसका सेकंड पार्ट, लेंथ है 1.2 मीटर, ब्रेथ है 30 सेंटीमीटर, हाइट है 15 सेंटीमीटर। तो आपको क्या करना है, इस लेंथ को भी सेंटीमीटर में चेंज कर लेना। तो एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होगा, 100 सेंटीमीटर। तो लेंथ क्या हुआ, 1.2 इंटू हंड्रेड, तो लेंथ हुई इसकी 120 सेंटीमीटर। और उसके बाद फॉर्मूला लगाओगे volume of cuboid L into B into H. ठीक है, ये हुआ इसका फॉर्मूला एल बी एच। तो उससे कमेंट्स में बताना कि इसका आंसर क्या होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Find the volume of a cube whose side is four centimetre first में और सेकंड में है एट सेंटीमीटर। तो देखिए वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होगा, ए क्यूब, क्योंकि जो क्यूब है उसके सारे डायमेंशन सेम होते हैं, लेंथ ब्रेथ हाइट सेम है, इसलिए उसकी वॉल्यूम बनती है ए क्यूब। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाऊंगा मैं, फोर का क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर। वॉल्यूम पूछा है और सेंटीमीटर दिया तो यूनिट क्या होगी, सेंटीमीटर क्यूब। ये हुआ वॉल्यूम का फॉर्मूला। उसके बाद सेकंड पार्ट है एट सेंटीमीटर, तो एट का क्यूब आएगा वो, वो कितना होगा five one two centimetre cube. तो इसका आंसर क्या हुआ five one two centimetre cube. तो ये हुआ क्यूब के ऊपर क्वेश्चन और एक था क्यूबॉइड के ऊपर। Find the total surface area of the cuboid whose length is six metre, breadth is five metre, height है फोर मीटर। देखिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है कि कौन सा एरिया उसने पूछा। उसने बोला टोटल सरफेस एरिया। तो टोटल सरफेस एरिया जो हमारा होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, twice L B plus B H plus H L. आपने क्या करना है, यहाँ पे वैल्यूज पुट करनी है सिर्फ इस क्वेश्चन में वैल्यूज पुट करोगे तो ट्वाइस एल इंटू बी क्या हुआ six into five plus B into H क्या हुआ फाइव इंटू फोर और एच इंटू एल क्या हुआ फोर इंटू सिक्स। तो इनको सॉल्व करके इसका जब सोल्यूशन निकालोगे तो उसका आंसर आता है वन फोर्टी एट मीटर स्क्वायर। और ये एरिया था तो इसलिए इसका आंसर क्या आएगा मीटर स्क्वायर में। ठीक है, क्या किया हमने इसमें, टोटल सरफेस एरिया का हम अगर फॉर्मूला पता होगा तो हम डायरेक्ट इसमें वैल्यूज पुट करेंगे तो इसका आंसर निकल जाएगा। नेक्स्ट करते हैं, a cuboidal wooden block contains thirty six centimetre cube wood. If it be five centimetre long and three centimetre wide, find its height. तो देखिए अगर आपको ये क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा होगा तो कि क्या क्यूबॉइडल वुडन ब्लॉक दिया हुआ उसने, तो आपको एक चीज़ देखनी है कि सेंटीमीटर क्यूब है ये तो इसकी वॉल्यूम हुई। अब उसने हमें क्या दिया है, फोर सेंटीमीटर लॉन्ग, उसकी लेंथ भी दे दी हुई है, वाइड का मतलब विड्थ हुई है उसकी, हाइट पूछी है। तो वॉल्यूम का मेरे पास फॉर्मूला क्या होगा, एल बी एच। तो वॉल्यूम कितनी दी है थर्टी सिक्स, एल कितना दिया हुआ है फोर, विड्थ उसने दी है थ्री और हाइट पूछी है। ठीक है, तो कुछ नहीं करना था इसमें, जो भी हमारे पास चीज़ थी वॉल्यूम की हमने वॉल्यूम पुट किया is equal to L into B into H. तो एच की वैल्यू क्या आएगी थर्टी सिक्स बाय ट्वेल्व। तो क्या आंसर बना इसका थ्री सेंटीमीटर। ठीक है, तो उसने हाइट पूछी थी तो हाइट आई इसकी थ्री सेंटीमीटर। तो ये क्वेश्चन आजकल ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि find what will happen to volume of a cuboid if its length is doubled, height is same and breadth is halved. ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एक क्यूबॉइड है, अगर उसकी लेंथ डबल कर देंगे, हाइट सेम होगी और ब्रेथ हाफ होगी, तो उस क्यूबॉइड की वॉल्यूम पे क्या असर होगा। तो देखिए क्यूबॉइड जो है, क्यूबॉइड का हमारे पास फॉर्मूला क्या होगा, एल बी एच, ठीक है। वॉल्यूम पे उसने पूछा कि क्या इफेक्ट होगा, तो ये हम इसको एज्यूम कर लेते हैं वी वन, ठीक है। अब उसने बोला है वी टू एक वॉल्यूम मान लेते हैं, उसकी लेंथ डबल होगी, तो एल को क्या बना देते हैं, टू एल बना देते हैं। हाइट सेम है उसकी, ये हाइट सेम है, और ब्रेथ क्या हुई, हाफ होगी, बी बाय टू। अब उसने पूछा कि न्यू वॉल्यूम पे क्या चेंज आएगा, तो देखिए अगर मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे, तो ये भी क्या बच गया, वी टू क्या बच गया, एल बी एच। इसका मतलब जब उसने लेंथ डबल की, हाइट सेम की, ब्रेथ हाफ की, तो उसकी वॉल्यूम तब भी एल बी एच आती है। तो इसका जो आंसर होगा कि उसकी वॉल्यूम पे कोई डिफरेंस, कोई भी, अ, असर नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें ऑप्शंस क्या आएगा क्वेश्चन में, ऑप्शन में क्या दिया होगा, वॉल्यूम विल बी हाफ होगी, डबल होगी, नो इफेक्ट होगा, या फिर वन बाय थ्री होगी। तो हमारा आंसर क्या आएगा, नो इफेक्ट, ठीक है। तो उसकी वॉल्यूम पे लेंथ चेंज करने से, ब्रेथ हाफ करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सेकंड पार्ट है, लेंथ अगर डबल होगी तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होगा, एल बी एच। अब उसने बोला लेंथ डबल कर दी, ब्रेथ हाइट भी डबल होगी और ब्रेथ क्या हुई, सेम कर दी। तो अब देखिए ये क्या बना, फोर एल बी एच। इसका मतलब पहले वॉल्यूम एल बी एच आ रही थी, अब फोर एल बी एच आ रही है, तो इसका मतलब वॉल्यूम क्या होगी, फोर टाइम्स इंक्रीज हो गई। तो जो हमारी न्यू वॉल्यूम थी वी टू, वो कितनी आई, four times of V one. तो इसका मतलब वॉल्यूम चार गुना बढ़ गई है। तो ऑप्शन क्या आते, ट्वाइस होती वॉल्यूम, थ्राइस होती, फोर टाइम्स होती, या फिर नो इफेक्ट, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हमारा ऑप्शन क्या आता, फोर टाइम्स उसकी वॉल्यूम हो जाती। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, find the weight of a solid rectangular iron piece of size 50 centimetre, 40 centimetre, 10 centimetre. जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा सॉलिड रेक्टेंगुलर आयरन पीस, और उन तीनों के डायमेंशन अलग अलग होंगे। अगर तो उसने एक डायमेंशन दिया होता वो हमारा क्यूब होता, बट यहाँ पे 50 है एक, एक 40 है, एक 10 है, इसका मतलब ये क्यूबॉइड ही होगा। हमने वेट बताना है रेक्टेंगुलर आयरन पीस का जिसका एक सेंटीमीटर क्यूब कितना वेट करता है, 8 ग्राम। देखिए जब भी आपको ये ऐसा क्वेश्चन मिलेगा सेंटीमीटर क्यूब, अगर आपको नहीं समझ आ रहा है तो एक चीज़ तो आपको पता लगी, सेंटी क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब बोला तो उसने वॉल्यूम तो निकालनी है हमने इसमें, ठीक है। वॉल्यूम तो हमारी इजीली निकल जाएगी इसमें से। तो वॉल्यूम के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, एल बी एच। तो एल बी एच का 50 इंटू फोर्टी इंटू टेन, तो ये क्या बना, 20,000 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो इसकी वॉल्यूम कितनी आई, 20,000 सेंटीमीटर क्यूब। अब उसने बोला है कि एक सेंटीमीटर जो क्यूब है वो कितना वेट कर रहा है, 8 ग्राम।
ठीक है, जो वुडन ब्लॉक है, जो भी हमारा साइज़ का वुडन ब्लॉक है, एक वुडन ब्लॉक दिया उसने, बोला उसका जो एक सेंटीमीटर क्यूब है वो कितना वे कर रहा है, एट ग्राम। ठीक है, अब हमने बताना है कि टोटल कितना वे करेगा। तो देखिए एक सेंटीमीटर क्यूब की उसने वैल्यू दी हुई है आठ ग्राम। ठीक है, अब हमें बीस हज़ार सेंटीमीटर क्यूब की वैल्यू निकालनी है। तो एक सेंटीमीटर क्यूब हम इक्वल टू मान लें एट ग्राम्स के। ठीक है, ये वन सेंटीमीटर क्यूब उसने दिया हुआ है is equal to eight gram. तो ट्वेंटी थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब कितना आएगा, वॉल्यूम कितनी है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब। सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर क्यूब मैंने अभी लिखा एट ग्राम्स है, तो ट्वेंटी थाउजेंड इंटू एट आएगा, तो कितना आएगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड ग्राम। अगर इसको मुझे केजी में चेंज करना हो तो क्या करते हैं, केजी में चेंज कर लिए थाउजेंड से डिवाइड, तो आंसर क्या आएगा वन सिक्सटी के जी। इस क्वेश्चन में क्या था, उसने बोला था कि वेट बताना है रेक्टेंगुलर आयरन पीस का, उसके डायमेंशन दे दिए हैं जिसका एक सेंटीमीटर क्यूब आठ ग्राम के बराबर है। तो हमने जब वॉल्यूम निकाली तो हमें पता लग गया कि टोटल वॉल्यूम को उस वेट से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आंसर आया वन सिक्सटी के जी। ठीक है, तो गाइज़ आज के लेक्चर में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो इसमें बेसिक थोड़े से इंट्रोडक्शन के लिए मैंने क्वेश्चंस दिए थे कि आपको पता लगे कि कैसे फॉर्मूलाज यूज़ करते हैं क्यूब और क्यूबॉइड के। जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें आपको थोड़े से हाई लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे और कोन और सिलेंडर के भी स्टार्ट करेंगे उसमें कि कोन और सिलेंडर के ऊपर कैसे क्वेश्चन आए हैं। तो लाइक करें इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.